वेल्कम टो ओल्लाइन और ओफलाइन ग्यान चनल मैं नेम इस गोरव दोस्तों आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ यह वीडियो आप सब की रिक्वेस्ट पर बनाई गई है आप लोग बहुत ज़दा रिक्वेस्ट कर देती कि मैं आईटे फिटर ट्रेट प बाद आपके लिए इलेक्टरिशन ट्रेट पर वीडियो लेकर आ जाओं और आपको बता दूए जो फिटर ट्रेट होती है कोई ऐसी वैसी ट्रेट नहीं होती पहली बात इसमें अड्मिशन ने लेके लिए आराउंड आपके टैंथ क्लास में 75% मास्क होने चाहिए दूसर की जो है यहां पर बहुत ही ज़्यादा रिमांड है अगर आप सही रास्ते पर जा रहे हैं तो डैफिनेटल ट्रेट का आपको बेनिफिट मिलने वाला है बरते हैं आगे पूरा प्रोपर तरीके से आपको मैं समझा देता हूँ फिटर ट्रेड का क्या है अपर इस्ट्रक्चर है तो भई content की बात करते हैं content में मैं आपको definition बिल्कुल प्रोपर तरीके से समझाऊंगा duration, eligibility criteria आप study material की demand करते हैं भी बहुती कम कोई पर आपको provide किया है जो बच्चे फिटर activity से करते हैं उनको CATS करने का मोका कैसे दिया जाता है इस पर भी discussion करेंगे और यह CATS क्या होता है actual में इस पर भी हम discussion करेंगे छटा, private or government institute कौन सा आपके लिए better रहेगा fee structure आपका क्या होता है प्राइवेट और government का which certificate, intensity, activity कौन सा बेटर है apprenticeship के options क्या क्या होता है stephen आपको कितना यहाँ पर दिया जाता है दसवा, आपको सीखने को क्या क्या मिलेगा पूरा आपको semester वाइस लेबस में दिखा दूँगा ग्यारवा, private employment के क्या options है बारवा, government employment के क्या options है self employment के क्या options है या नहीं business के foreign job के क्या option है इस पर मैं discussion करूँगा और भई एक request है आप सबसे अगर आपके आसपास आपका दोस्त कोई ऐसा व्यक्ति है जो future trade से IT कर रहा है या कर चुका है या future में करने की सोच रहा है तो एक request है आप सबसे please उसके साथ ये video share कर देना ताकि उसे future की knowledge हो जाए कि actual में trade होती क्या है बरते हैं आगे सबसे पहरे तो मैं definition पर बात करूँगा definition देखो भई ये जो future trade होती है अपने देखा होगा कि ये जो IT ही होती है IT को दो category में डिवाइड किया जाता है एक तो engineering और एक known engineering और ये जो future trade है ये आती है engineering category में आप बात करते हैं यहाँ पर definition की a person who puts together or installs machinery, engine parts और other equipment ऐसे व्यक्ती जो install करता है machinery, engine part एक साथ तो उसको आप future की यहाँ पर definition में जोड सकते हैं बहुत ही अच्छी definition है आप use कर सकते हैं otherwise आप second वाली use करने जो लंदी है, fitted is an engineering trade in ITI, it deals with assembling manufacturing which fit each other in an assembly, ठीक है, तो यह वाली तो आप easily समझ गया होंगे, duration दो साल का course होता है, चार semester में divide होता है, अब आप सबसे request है, अगर आपके state में ऐसा हुआ है, कि fitted trade को semester wise से हटा दिया गया, तो please comment box में mention कर देना, ताकि मुझे थोड़ा पता चल सके, और other बच्चों को भी यहाँ पर पता चल सके, किसी state में ऐसा हुआ है, देखो भाई, यह जो आपकी fitted trade होती है, दो तरीके की होती है, एक SCVT में, एक NCVT में, NCVT में आपको semester तोर पर हायर किया जाता है, SCVT में आप लोगों को यहाँ पर yearly wise paper देने के लिए हायर किया जाता है, training, 6 गंटे की आपकी training होती है, एक दिन में, 4 गंटे का आपका practical पर focus होता है, 2 गंटे थोरी और other activities इस पर आपका focus किया जाता है, ठीक है, यो, मैंने जो इतना part आपको समझाया, next, LGBT criteria, अगर आप fitter trade में admission लेना चाहते हैं, तो 10th class में आपका mathematics और science का subject होना चाहिए, अगर आप merit base पर जा रहे हैं, आपने देखा होगा कुछ states ऐसे हैं, जो fitted trade में admission के लिए यहाँ पर, क्या करते हैं, intense exam दिलवाते हैं, लेकिन खुछ state ऐसे हैं, आपका अगर entrance exam नहीं होता, तो आपको merit के base पर selection किया जाता है, 90% एरियाज बे यही होता है, कि कोई entrance exam नहीं होता, only merit के base पर आपकी 10th की percentage के base पर selection होता है, और जो fitted trade है, around आपके 75% marks हैं, तो आपका दूसरी और तीसरी counselling में number आने की possibility रहती है, अगर आपके 80 से above हैं, तो first counselling में आपका number आने की possibility रहती है, फी की बात करें, गोर्मेंट में आपके 2-3 जार लग जाते हैं, लेकिन private की बात करें, तो private जो department होते हैं, बच्चों से 50,000, 70,000, एक लाग तक चूस लेते हैं, और help के नाम पर कुछ मदद नहीं करते हैं, इसलिए मैं आपको यही बोलूँगा, अगर आपकी percentage जादा है, तो आप private में ना apply करें, अगर आपकी percentage कम है, तो ही आप private में जाने की सोचें, ठीक है, बाकी जब आपके admission होने वाले आपको पता है, मैं form और everything आपको provide करूँगा, उसकी चिंता करने की जुरत नहीं है, और certificate की बात करें, भाई देखो, always NCVT, एक national level का, जो है, आपको certificate दिया जाता है, NCVT में आपको state level के दिया जाता है, demand NCVT वालों की है, इसमें मैं कुछ नहीं चुपाऊंगा, कहीं NCVT वाले बच्चे सोचें की हमारे लिए कुछ नहीं है, देखो भाई, अब मैं जानता हूँ कि बच्चों को awareness मिली है कि NCVT और NCVT पहले तो बच्चे बस admission ले लेते थे, जब से मेरा चैनल आया, ITA वाले बच्चों के लिए, या फिर किसी और का है, मैं अपनी यहां पर तारीफ नहीं करूँगा, बच्चों को बहुत ही जादा knowledge मिली है, कि actual में यह NCVT, SCVT होता क्या है, एक particular वीडियो मैंने बनाई थी, इसके उपर के NCVT, SCVT में difference क्या है, बहुत बच्चों ने इसे support किया, so thank you so much आप लोगों के support के लिए, apprenticeship, भाई देखो, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, जो मेरे चैनल के माददम से, apprenticeship में लग चुके हैं, करके घर पे बैठे हुएं, कुछ बच्चे ऐसे हुएं, जो मेरे चैनल के माददम से, apprenticeship करने के बाद, बहुत अच्छे लेवल पे पहुँच चुके हैं, तो बहुत देखो, यह हर field में होता है, ऐसा नहीं होता कि, लोग ऐसे होते हैं, जो बहुत अच्छे लेवल पे पहुँच जाते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो बहुत कुछ करने के बाद, अच्छे लेवल पे नहीं पहुँच पाते हैं, तो यह आप लोगों के talent पे, everything आपके talent पे depend करते हैं, आपने क्या क्या चीजे की हुई है, so I hope you got the point, देखो भई, अपरेंट्शिप करना कोई बेकार नहीं होता, यह हाँ, यह डिपेंड करता है कि आप किस डिपार्टमेंट से कर रहे हैं, अगर आप किसी प्राइवेट घटिया डिपार्टमेंट से करोगे, तो definitely उसका benefit आपको नहीं मिलेगा, अगर आप रेल्वे से करते हैं, ONGC हो गया, IOCL हो गया, HAL हो गया, BHAL हो गया, Ordinary Factory हो गया, बहुत सरे departments आते हैं, अगर आप यहां से apprenticeship करते हैं, तो आप लोगों को benefit होता है, नमबर वन पर railway आता है, उसके बाद यह जितने भी departments हैं, semi government और government यह आ जाते हैं, अब बात करते हैं, भई स्टैफन की, देखो भई, rules के according, 8-9,000 रपे आपको दिये जाते हैं, apprenticeship पर, अगर आप करते हैं, लेकिन कुछ private जो department वाले हैं, वो ऐसे हैं, अपना cut card के, मतलब आप लोगों को ठेकेदार के अंदर hire किया जाता है, अपना card के amount, और आप लोगों को सारे 5000 से, सारे 6000 के बीच में बस provide करते हैं, तो यह आपको देखना है, कि आप कहा जा रहें, apprenticeship के लिए, अब बात करते हैं, कि फिटर वाले बच्चों को CITS में मोका दिया जाता है, नहीं दिया जाता है, जो SCVT से करते हैं, देखो भई, NCVT वालों को दिया जाता है, लेकिन जो SCVT वाले बच्चे हैं, अगर यह पहले apprenticeship करते हैं, तो ही आपको मोका दिया जाता है, चाया private से करें, चाया government से करें, तो देखो भई, यह CITS actual में होता क्या है, आपने देखा होगा, एक IT teacher बनने के लिए क्या requirement होती है, यह आपने देखा होगा कि आपने जो है, अपने IT institute में आपके जो गुरू जी है, जो आपके IT teacher है, वो कैसे बन गगा IT teacher, सो मैं बात करता हूँ, एक school की, एक school का teacher बनने के लिए, आप लोगों को क्या requirement रहती है, बेड किया होना चाहिए, seated किया होना चाहिए, उसके बाद आपके forms निकलते हैं, वो आप clear करते हैं, तो आपकी जो है नोकली लगती है, इसी तरीके से आपको एक IT के teacher बनने के लिए CTS करना पड़ता है, CTS करने के बाद आपको experience नेना पड़ता है, चाह private department के लिए, चाह government department के लिए as a guest teacher, उसके बाद उसी तरीके से form निकलते हैं, जिस तरीके से jobs के निकलते हैं, और अभी हर्याना जाहर खण में forms निकलते हैं, मैंने वीडियो भी बनाई थी, बहुत सार बच्छे ने form को fill किया, तो इसी तरीके से forms निकलते हैं, लेकिन उसमें experience की requirement होती है, CTS करन है, what to choose, भाई देखो, बहुत सारे states ऐसे हैं, जिसमें हर तरीके का fitter trade आपको मिलेगा, sanitary, hardware fitter, marine engineering fitter, marine fitter, electrical fitter, boiler fitter, देखो भाई यह जो fitter है, यह अलग-अलग category होती है, अगर आप fitter general से करते हैं, तो इन सब में apply कर सकते हैं, लेकिन आप for example fitter boiler से करते हैं, तो सिर्फ आ पाएंगे, यानि जो सबसे main trade है, आपकी fitter general है, हर state में आपको fitter general मिलता है, लेकिन mostly institute ऐसे हैं, जहां पर आपको यह trades नहीं दिखेगी, ठीक है, तो जब मैं आपके लिए forms की वीडियो लेकर आऊँगा, detail वाली वीडियो लेकर आऊँगा, दुजर 19 में, जो ITI ambition होंगे, तब मैं इस पर discussion करूँगा, और भई देखो private और government institute, कौन सा institute better है, भई देखो obvious सी बात है, government institute better है, फी भी कम लगती है, सिखाया भी अच्छा जाता है, ऐसे नहीं कि government institute में आपको ना सिखाया जाए, private institute में देखो पैसे भी ज़्यादा लगते हैं, और सिखाया जाता है, equipment भी अच्छे होते हैं, लेकिन मैं इतना जो है आपर यह नहीं बोलूँगा, कि आप जाकर private से करें, जब government के options available है, private में तब आप जाए, जब आपकी percentage 50 या 60 के बीच में है, और आप किसी ऐसी category से ब्लोंग करते हैं, जो यहाँ पर government में admission नहीं ले पाता, ठीके, so private का मैं इ पर लिखके दिया हुआ है, प्लीज इसका screenshot लेकि अपने पास रख लेना, ताकि आपको पता सिल जाए, तो यहाँ पर आपको बता दू, यह 16 point मैंने mention किये, number of subjects, 5 subject होते हैं, जिसमें trade practical, trade theory, workshop, calculation and engineering drawing, employability skills, ठीक है, पर semester, बाकि अगर आपके पास कोई और subject है, तो comment box से mention कर द से mention का syllabus मैंने complete यहाँ पर दे रखा है, आप देखें, तो यहाँ पर इसका भी screenshot ले लेना, मैं एक semester वाली book आपको provide करूँगा, बाद में, तो semester 1 में क्या होता है, semester 2 में क्या होता है, semester 3 में क्या होता है, semester 4 में क्या होता है, यह आप देखें, तीक है, अच्छे सी से पढ़ क्या क्या चीज़े इसमें include की जाती है, आपको 2019 में इसकी जरूत पड़ेगी, तो यहाँ पर देखो भाई, study material की बात करूँ, तो आप सबकी demand पर मैंने description में आपको link दिया, study material का, क्या-क्या, मैं बहुती कम को उसके आपको provide करूँ, price इसका 116 था, लेकिन मैंने कम कर दिय 92 यहनि 92 रुपिस में आप purchase कर सकते हैं, इसमें आपको करीबन 4000 से ज़्यादा mcqs मिलेंगे, इसमें English और Hindi I think दोनों में available है, ज़्यादा Hindi में English में कम है, इसके साथ अगर आप यह purchase करते हैं, तो यह मैं आपको free में दूँगा, जो पूरी फिटर वाले बच्चों के लिए एक कह सकते हैं, यह book है, और उसके बाद यहाँ पर यह interview के लिए मैं आपको पूरा study method प्रवाइड करूँगा, जो इंग्लिश में है, यह Hindi English में है, यह Hindi में है, और यह English में है, ठीक है, अगर आप यह purchase करते हैं, तो यह दोनों चीज आपको मैं free में provide करूँगा, उसके बा भी बच्चे यह study material लेके IOCL में select हूँ है, ONGC में select हूँ है, और आप लोगों को कोई force नहीं है, आप लोगों की मर्जिया purchase करना और ना purchase करना, ठीक है, तो कैसे purchase करना है, description में link है, जैसे उस link पे click करेंगे, तो ऐसा interface open होगा, जैसे आप यह 92 रूपिस pay करेंगे, तो आपक नमबर लिखना, और next पे click करेंगे, next पे click करते ही, आपके सामने payment करने के options आजाएंगे, जैसे आप payment करते ही, आपके सामने download file का option आजाएगा, आपकी mail ID पे आपका invoice और फाइल भी आजाएगी, और यहाँ पर भी आजाएगी, और यह आपकी इन exam में मदद करेंगी, बहु प्राइबिस आएगा जब आप payment कर देंगे, आपकी mail ID पे, यहाँ पर private employment की बात करेंगे, तो आप welder fitter बन सकते है, pipe fitter बन सकते है, mechanical fitter बन सकते है, technical assistant fitter बन सकते है, technician बन सकते है, plant maintenance fitter बन सकते है, lath machine, lath mechanic fitter बन सकते है, और आपके जो department है, BHEL में आप जा सकते है, ONGC में जा सकते हैं, HCL में जा सकते हैं, IOCL में जा सकते हैं, तीक है, आगे गोवर्मेंट इंप्लोमेंट की बात करें, रेलवे हैं, NTPC है, ONGC है, बहुत सरे डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं, जहां पर आप लोगों को मोका दिया जाता है, और यह मैं आपको पहली बता दूँ, पहले का फोर्म आफ फिल करो, आप लोगों को यही बोलूँगा, लेकिन अगर आपके पास गड्स है, किसी को पढ़ाने के तो ही, ठीक है, ऐसे मत कर दे रहा है, और यह कुछ स्किल्स है, जो आपको रिक्वाइड होती है, at the time of किसी कंपनी को जोइन करने में, ठीक है, इसे को यह जो फिटर ट्रेड होती है, ऐसी कोई कंपनी नहीं है, जहाँ पर आपको फिटर ट्रेड की रिक्वाइर्मेंट ना पड़े, कंपनी को फिटर की रिक्वाइर्मेंट होती होती है, लेकिन बहुती कम मात्रा में, पहली बता दूं, और self implement की में बात करूँ, तो भई जो है commission basis पे काम कर सकते हैं इसके लावा आप अपना खुद का shop कोल सकते हैं आप जो है जो भी parts होते हैं फिटिंग के अपने एक बात करूँ तो अपने एक चीज देखी होगी एक shop होती है hardware shop hardware shop की दुकान खोल सकते हैं अगर आपके पास पैसा है आज कल तो loan की भी सुवीदा इतनी है अगर आप अपने business को open करने जा रहे है business की requirement है आपको business करना चाहरे है future में तो आप लोगों को यहाँ पर सरकार भी loan दे देते हैं लेकिन इसके लिए थोड़ा सा आपको हाथ पर मारने पड़ते हैं के खाने पड़ते हैं तब जाके आपको मिलता है foreign job के लिए मैं पहली बता दू दुबई में बहुत सारे options हैं लेकिन मैं क्यों बच्चों को यह बोलू कि दुबई में जाके वो इस तरीके का काम करें अगर उनके state में सारी चीज़ अगर अच्छी नहीं लगी तो कमेंट बोक्स में मैं कोशिच करना कोशिच करूँगा कि उस टेड़ पर आपको वीडियो बनाके दे सकूँ इस्टेडिमेटर का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्टर में दे रखा है फिटर का जो आपको डिफेंट डिफेंट गॉर्मेंट जो आपके